Hello friends, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं इंस्टेंट डोसे की recipe.
तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे घर पर एकदम मार्केट स्टाइल बहुत ज़्यादा क्रिस्पी और टेस्टी डोसा, वो भी बिल्कुल पाँच मिनट में। तो फ्रेंड्स, घर पर जब हम डोसा बनाते हैं तो उसे बनाने के लिए हमारे पास एक नॉर्मल पैन ही होता है और जब हम नॉर्मल पैन पर अपना डोसा बनाते हैं तो वो कुछ इस तरीके का बनता है। डोसा खुद ब खुद पैन को छोड़ देता है, जिससे हमारा जो डोसा होता है वो सही तरीके से क्रिस्प नहीं हो पाता और इसका जो लुक होता है वो भी सही से नहीं आ पाता। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हर एक काम को करने के लिए हमें सही चीज़ और सही तरीके का इस्तेमाल करना होता है। इसलिए मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ Indus valley का ये Cast Iron का तवा। डोसा बनाने के लिए ये तवा बिल्कुल परफेक्ट है क्योंकि ये प्योर आयरन का बना हुआ है। इस पर किसी तरह की कोई भी केमिकल कोटिंग नहीं है। इस तवे की सबसे खास बात यह है कि ये हीट को चारों तरफ अच्छे से एक समान फैलाता है, जिससे कि हमारा जो डोसा है वो बहुत ही अच्छे से क्रिस्प होता है। तो नॉर्मल तवे को हमें बार बार मूव करना पड़ता है क्योंकि इसकी जो हीट होती है वो एक ही जगह पर लग रही होती है, लेकिन इस तवे की हीट चारों तरफ एक समान अच्छे से फैलती है। इससे हमारा जो डोसा होता है वो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनता है।
इसे आप सभी तरह की हीट पर यूज़ कर सकते हैं सिवाय माइक्रोवेव को छोड़कर। ये आपके खाने के टेस्ट को काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस करता है और आपके खाने को बहुत ही कम तेल में बनाता है।
तो अगर आप भी मार्केट स्टाइल परफेक्ट डोसा बनाना चाहते हैं तो आप इस लोहे वाले तवे का इस्तेमाल कीजिए। ये तवा आपको बहुत ही कम प्राइस में मिल जाएगा क्योंकि अभी Indus valley पर बहुत ही अच्छा सा ऑफर चल रहा है। Indus valley के हर एक प्रोडक्ट को खरीदने पर आपको सेवेंटी परसेंट का ऑफ मिल रहा है और अगर आप मेरे बताए हुए Coupon Code का इस्तेमाल करेंगे तो आपको फिफ्टीन परसेंट का एडिशनल डिस्काउंट मिलेगा। अगर आप ये तवा ख़रीदना चाहते हैं तो आपको इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, साथ ही आपको वेबसाइट का भी लिंक मिल जाएगा ताकि और सारे बर्तनों को भी आप देख सकें। और आपको हमारा Coupon Code भी वहीं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, तो ज़रूर से चेकआउट करें। और अगर आपको कोई चीज़ पसंद आई है तो ज़रूर से लें क्योंकि अभी ऑफ़र चल रहा है। तो फ्रेंड्स, अब चलते हैं अपनी recipe की तरफ। तो फ्रेंड्स, इस डोसे को बनाने के लिए हम इस्तेमाल कर रहे हैं मूंग दाल। तो यहाँ पर हम लेंगे एक कप जितनी मूंग दाल और इस मूंग दाल को हम एक से दो पानी अच्छे से वॉश करेंगे ताकि इसके अंदर जो भी गंदगी हो वो निकल आए। तो दाल को हमने अच्छे से वॉश कर लिया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे दो कप जितना गर्म पानी। तो बहुत ज़्यादा गर्म पानी भी आपको नहीं डालना है और गर्म पानी डालकर हम इसे पाँच मिनट के लिए फूलने के लिए छोड़ देंगे। तो तकरीबन पाँच मिनट हो चुके हैं और इसे मैंने कवर करके रखा था। आपको भी इसे कवर करके रखना होगा ताकि आपकी दाल जल्दी फूल जाए। तो देखिए हमारी दाल बिल्कुल परफेक्टली फूल चुकी है। तो अब इस टाइम पर हम एक जार ले लेंगे और अपनी सारी दाल को हम इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। आज हम मूंग दाल का डोसा तैयार करेंगे। इसके लिए हमने मूंग दाल ली है। अगर आपको मूंग दाल पसंद नहीं है तो आप इसकी जगह पर उड़द दाल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अब हम इसमें डालेंगे एक कप जितना चावल का आटा। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप इसकी जगह पर सूजी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन सूजी का इस्तेमाल करने से पहले आपको सूजी को अच्छे से पीसना होगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम इसमें डाल देंगे एक चौथाई कप जितना पानी और इसे डालकर हम अच्छे से इसे पीसेंगे।
तो पीसने से पहले आपको ध्यान रखना है, इसे आपको बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। तो कुछ इस तरीके का गाढ़ा पेस्ट आपको तैयार करना है। तो अब चलते हैं अपने पेस्ट को हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। फ्रेंड, इस बैटर की कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं कि ये बैटर बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं है और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं है। तो इसी तरह का बैटर तैयार करना है और इस बैटर को तैयार करने में हमें आधा कप जितना पानी ही लगा है। तो देखिए इसी तरह का बैटर आपको तैयार करना है। आप चलते हैं फटाफट से अपना डोसा बनाते हैं। तो फ्रेंड, डोसा बनाने के लिए सबसे पहले हम तवे को थोड़ा सा गर्म होने देंगे। जैसे ही हमारा जो तवा है थोड़ा सा गर्म हो जाएगा, अपने तैयार किए बैटर को हम इस तरह से एक चम्मच के करीब तवे के बीचों बीच में डालेंगे और इसे हम इस तरह से गोलाई में फैला लेंगे। तो देखिए कितनी परफेक्टली हमारा ये डोसा बन रहा है। तो डोसे को अच्छे से फैलाने के बाद अब इसे हम कुक होने देंगे तकरीबन एक से दो मिनट के लिए। जैसे ही हमारा डोसा कुक होने लगेगा हम इसके ऊपर थोड़ा सा तेल डालेंगे ताकि हमारा जो डोसा है वो अच्छे से क्रिस्पी हो पाए। तो चलिए फ्रेंड, इसे अब हम अच्छे से कुक होने देते हैं। तो तकरीबन दो से तीन मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि हमारे डोसे का जो कलर है वो बहुत ही अच्छे से चेंज होने लगा है और ये चारों तरफ से इवनली कुक हो रहा है। तो जब तक ये अच्छे से कुक नहीं हो जाता तब तक कि आपको बिल्कुल इसे छुड़ाना नहीं है। जब एक बार ये अच्छे से कुक हो जाएगा तो ये खुद भी साइड से निकलने लगेगा। तो इस तरह से आप देख सकते हैं। तो डोसे को पहले इस तरह से चम्मच से साइड से निकालना होता है, उसी तरह से आगे इसे इस तरह से प्लेस करना होता है। तो देखिए कितना ज़्यादा क्रिस्पी हमारा ये डोसा बनकर तैयार हुआ है। तो चलिए फ्रेंड, इसी तरह से मैं आपको दूसरा डोसा भी बनाकर दिखा देती हूँ। अब जो डोसा मैं बनाने वाली हूँ वो थोड़ा सा होटल स्टाइल होगा। तो चलिए फ्रेंड, उसे भी हम बना लेते हैं। तो फ्रेंड, दूसरा डोसा फैलाने से पहले आपको इस पर थोड़ा सा पानी डालकर इसे अच्छे से पोंछ लेना है ताकि तवे का जो टेम्परेचर हो वो मेंटेन हो सके। तो अब अपने बैटर को हम इस तरह से बीचों बीच में पोर करेंगे और इसे हम इस तरह से गोल गोल घुमाएंगे। तो देखिए कितना परफेक्टली हमारा ये डोसा बनकर तैयार होता है। तो डोसे का साइज़ आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप उसे कितना बड़ा और छोटा बनाना चाहते हैं। तो अब इसके ऊपर हम तेल डाल देंगे हल्का सा। तो फ्रेंड, अब हम इसमें डाल देंगे दो छोटे चम्मच के करीब शेजवान मसाला और इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच के करीब सांभर मसाला। तो अब इन दोनों ही चीज़ों को हम इस तरह से डोसे के ऊपर अच्छे से फैला लेंगे। तो गैस की फ्लेम आपको मीडियम ही रखनी है और मीडियम फ्लेम पर आपको इस डोसे को अच्छे से कुक होने देता है। तो बस एक से दो मिनट ही लगेंगे आपको इस डोसे को कुक करने में। और मसाले को आपको डोसे के चारों तरफ अच्छे से फैलाना है। तो देखिए हमारा जो मसाला है वो अच्छे से कोट हो चुका है। तो अब अपने डोसे पर हम डालेंगे थोड़ी सी कद्दूकस की हुई गाजर। इसके साथ ही हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी बारीक चॉप की हुई प्याज। अगर आपको प्याज पसंद नहीं है तो आप प्याज को स्किप कर सकते हैं। तो इस तरह से हल्की सी हम प्याज डाल देंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी धनिया। तो अब इन सारी सब्जियों को हम अच्छे से एक से दो मिनट के लिए कुक होने देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा डोसा बिल्कुल परफेक्टली कुक हो चुका है। इस तरह से इसे चम्मच की हेल्प से हल्का हल्का निकाल लीजिए इस तरह से किनारे की साइड से। आप देखेंगे कितनी आसानी से हमारा ये डोसा निकल जाता है और आप देख सकते हैं कितना प्यारा लुक आया है। तो चलिए फ्रेंड, मैं आपको दिखा देती हूँ ये कितना ज़्यादा क्रिस्पी है।
तो देखिए एक बिल्कुल परफेक्ट मार्केट स्टाइल डोसा बनकर तैयार हो चुका है। इसी तरह से हम अपने सारे डोसे को बनाकर रेडी करेंगे। तो फ्रेंड्स I hope आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में इसे शेयर कीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी नई मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye bye and take care and thank you for watching.